नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सचिन। बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे चैनल पे। आप देख रहे हैं Banaras Kitchen और आज हम लोग बनाने वाले हैं
आज हम लोग बनाने वाले हैं एग रोल की रेसिपी, और वो भी एग रोल बनाने वाले भैया से ही हम लोग सीखेंगे ये रेसिपी कैसे बनाते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए पहले हम रोल की सीट बनाएंगे और फिर उसके बाद रेसिपी को कंप्लीट करेंगे। तो अंडा रोल की ये रोटी कैसे बनती है, सबसे पहले हम लोग देखते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले ये देखिए, ये रोटी इतनी नरम, इतनी मुलायम होती है कि इसे आप इसे तरीके से मोड़ दें तब भी इसे कुछ नहीं होता। तो सबसे पहले दोस्तों हमें लेना है मैदा। तो यहाँ पे डेढ़ सौ ग्राम के आसपास हमने मैदा ले लिया है। अब इसमें दोस्तों डालेंगे आधा छोटा चम्मच बेकिंग सोडा का, यानी कि जिसे मीठा सोडा कहते हैं, उसे हम डालेंगे। दो बड़े चम्मच रिफाइंड तेल के डालेंगे। साथ ही दो बड़े चम्मच यहाँ पे हम ले लेंगे दही को, और दही को अच्छी तरीके से पहले फेंट लेंगे फिर डालेंगे। तो यहाँ पे दही भी डाल देते हैं। अब इसके बाद दोस्तों हम इसमें डालेंगे तीन बड़े चम्मच पानी। वैसे पानी आप दो बड़े चम्मच ही डालिएगा, अगर बाद में आपको ज़रूरत हो तो एक चम्मच और डाल लीजिएगा। तो ये हो गया दोस्तों दो बड़े चम्मच पानी। अब यहाँ पे दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि इसमें आपको नमक नहीं डालना है। अगर आप नमक डाल देंगे तो ये रोटियां जो हैं बढ़िया बनेगी नहीं, तो नमक आपको इसमें नहीं ऐड करना है। अच्छी तरीके से इसे मिलाएंगे और मिलाने के बाद सारे ही आटे को यानी कि मैदे को एक साथ हम जोड़ लेंगे कुछ इस तरीके से। एक साथ जोड़ लेने के बाद फिर इसे हम टेबल पे रखेंगे और इसको अच्छी तरीके से मसलना शुरू करेंगे, जिससे कि ये सारे ही जो आटे हैं बिल्कुल सॉफ्ट होने लगे धीरे धीरे। तो ऐसा आपको दो मिनट तक करना है। घड़ी देख के सिर्फ दो मिनट तक इसे हाथों से इस तरीके से मलिए और ये जो सारे ही आटे हैं वो आपस में अच्छे से मिल जाएंगे और इनकी जो गुठलियां हैं वो ख़त्म हो जाएंगी। तो दोस्तों दो मिनट हो चुके हैं, आटा तैयार है, बिल्कुल सॉफ्ट नरम आटा है, छूने में ये बिल्कुल मावे की तरह लग रहा है। अब इसे बराबर भागों में हमें काट लेना है और इसके बाद इसमें हमें आटा डस्ट करना है। तो सबसे पहले इसमें हमने क्या करना है कि पेड़े बना लेने हैं और फिर इसके बाद मैदे से इसकी कोटिंग करके हमें फटाफट से इन रोटियों को बनाना है। हमें वेट नहीं करना, रेस्ट नहीं करने देना, फटाफट से हम इसकी रोटियां बनाएंगे। तो यहाँ पे आपको दो लोगों की ज़रूरत हो सकती है, एक जो रोटी को बेले और दूसरा जो रोटी को सेके। तो इस तरीके से आप इसे बड़े ही आराम से और फटाफट बना सकते हैं। तो रोटियों को जितना पतला हो उतना पतला हमने बेल लेना है। रोटी को सेकने के लिए तवा या पैन ले लेंगे, उसमें थोड़ा सा आटा डस्ट कर देंगे जिससे कि ये तली में चिपके नहीं।
अब इसके बाद दोस्तों जो हमने रोटियां बना के रखी हैं इसको इसमें डाल देते हैं और बस 10 सेकंड तक दोनों तरफ से पकाना है मीडियम टू हाई फ्लेम पे। बस हल्का सा कलर आ जाए फिर इसको पलट देंगे। अगर इसे हम बहुत ज़्यादा पकाएंगे तो रोटियां कड़ी हो जाएंगी, तो इसे हमने कड़ा नहीं करना। तो आपने क्या करना है कि इसे कम कम देर के लिए पकाना है। 10 सेकंड मान लीजिए दोनों तरफ से, एक तरफ से 10 सेकंड, दूसरी तरफ से भी 10 सेकंड। इसी तरीके से हमने सारी ही रोटियों को बना लेना है और इसे तैयार कर लेना है और इसे बना के तुरंत ही हमें कपड़े से ढक देना है और उसके बाद ये नरम रोटी हमें मिल जाएगी। तो दोस्तों ध्यान दीजिएगा, रोटी बना के तुरंत इसे ढक दीजिएगा। तो ये देखिए दोस्तों हमारी रोटियां जो हैं बहुत ही बढ़िया नरम मुलायम बन चुकी हैं। अब हमें क्या करना है कि इसकी फिलिंग बनानी है।
तो दोस्तों यहाँ पे चार मीडियम साइज़ के प्याज थे जिसे कि इस तरीके से स्लाइस कर लेना है। एक ले लेना है शिमला मिर्च, उसे भी इस तरीके से लंबा लंबा स्लाइस कर लेना है। और पत्ता गोभी ले लेनी है हमें, पत्ता गोभी का एक चौथाई भाग हमें लेना है, इसे भी हमें स्लाइस कर देना है। अब इसके बाद दोस्तों एक पैन लेंगे, उसमें हम दो बड़े चम्मच तेल को गर्म करेंगे और उसमें डालेंगे कटा हुआ अदरक। तो मान के चलिए एक इंच कटा हुआ अदरक था और इसे हमने इसमें डाल देना है। और इसके साथ ही दोस्तों हमें डालनी है इसमें हरी मिर्च। तो हरी मिर्च है हमारे पास चार, इसे हमने पतला पतला काट लिया है, पतला लंबा इस तरीके से काट लेंगे। इसके साथ ही दोस्तों हमने क्या करना है कि इसमें हम डालेंगे प्याज को, जो हमने चार मीडियम साइज़ के प्याज पतला इस तरीके से काटा था, इसे डाल देंगे और एक बार बस इसे हमें मिक्स कर देना है। मिक्स करने के साथ ही दोस्तों हम इसमें तुरंत ही डाल देंगे कटा हुआ पत्ता गोभी और कटी हुई शिमला मिर्च को। बहुत ज़्यादा देर तक प्याज को नहीं पकाना है, बस एक बार मिला दीजिए और उसके बाद तुरंत ही इसमें पत्ता गोभी शिमला मिर्च हमें डाल के
अच्छे से हमें इसे मिक्स कर देना है। अब दोस्तों मिक्स करने के बाद हम इसमें तुरंत ही डालेंगे सॉस को। तो दो बड़े चम्मच यहाँ पे हम डाल देंगे टोमेटो सॉस का और एक बड़ा चम्मच यहाँ पे डाल देंगे चिली सॉस का। अब इसे कर देना है आपको एक बार अच्छी तरीके से मिक्स। और मिक्स कर देने के बाद दोस्तों इसमें हमने डालना है फूड कलर। अगर आप चाहें तो फूड कलर डाल सकते हैं, वरना आप इसे स्किप भी कर सकते हैं।
तो
स्ट्रीट स्टाइल रेसिपी है तो इसमें कलर थोड़ा हम डाल देते हैं। तो ये हो गया कलर। और कलर डालने के साथ ही दोस्तों इसमें पड़ेगा मीट मसाले का। तो यहाँ पे दो छोटे चम्मच पड़ जाएंगे मीट मसाला। अच्छा दोस्तों अब इसे हमें कर देना है मिक्स। यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि इस मिक्सचर में भी हमने नमक नहीं डालना है। अगर हमने इसमें नमक डाल दिया तो ये जो पत्ता गोभी और शिमला मिर्च है इसका क्रंच ख़त्म हो जाएगा। दूसरा ये बहुत ढेर सारा पानी छोड़ देगा और ये बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। तो इसमें भी हमें नमक नहीं डालना है। तो सारी तैयारी हो गई दोस्तों। अब रोल को बनाना शुरू करते हैं। तो पैन में हमने दो बड़े चम्मच तेल ले लिए थे। दो अंडे को फोड़ लेंगे।
और इसके बाद ही दोस्तों यहाँ पे हम डालेंगे नमक। तो ये ऑमलेट में हम नमक डालेंगे। मान के चलिए कि आधा छोटा चम्मच से भी थोड़ा सा कम ही हमने नमक डाला है इसमें। अच्छी तरीके से फेंट लेना है, मिक्स कर लेना है और बस इसे हमने डालना है पैन में। इस तरीके से हम डाल के अच्छी तरीके से फैला लेंगे और फिर इसके बाद इसके ऊपर से रख देंगे रोटी। रोटी रखने के साथ ही दोस्तों इसके ऊपर से हम डालेंगे रिफाइंड तेल। करीबन एक से दो चम्मच यहाँ पे तेल डाल के अच्छी तरीके से इसे फैला देंगे। और करीब करीब 30 सेकंड से थोड़ा सा ज़्यादा टाइम हुआ है और हमें क्या करना है कि इसे हमने पलट देना है। तो ये देखिए इसे हमने पलट दिया, बढ़िया कलर आ गया है। अब इसे भी दोस्तों हमने 30 सेकंड तक पका लेना है या थोड़ा सा ज़्यादा समय लग सकता है। मीडियम टू हाई फ्लेम पे गैस को रखिएगा। फिर से एक बार इसे पलट देंगे और पलट देने के साथ ही ये जो रोल की हमारी सीट है ये बनके बिल्कुल तैयार है। अब क्या करना है कि हमें इसमें सॉस लगाना है और इसकी स्टफिंग को भरना है। तो हम रख लेते हैं इसे टेबल पे। अब दोस्तों इसमें हम डाल देंगे टमाटर सॉस और इसके साथ ही डाल देंगे यहाँ पे चिली सॉस का। तो टमाटर सॉस जितना रहेगा चिली सॉस उसका आधा ही थोड़ा सा रहेगा। अब इसके साथ ही दोस्तों इसे अच्छी तरीके से पहले तो हमें फैला देना है पूरे ही रोल पे। और फिर इसके बाद दोस्तों यहाँ पे हमारे पास थोड़ा सा कटा हुआ प्याज, थोड़ी सी कटी हुई पत्ता गोभी है, इसे भी हम रख देते हैं। और इसके साथ जो हमने पत्ता गोभी शिमला मिर्च का मसाला बनाया था इसे हम डाल देते हैं। और बस इसे हम कर देते हैं फटाफट से रोल। और फिर इसके बाद लगा देंगे बटर पेपर और इसके साथ ही ये रोल को हम इस तरीके से फोल्ड कर देंगे। तो ये हो गई दोस्तों हमारी स्ट्रीट स्टाइल एग रोल की रेसिपी। उम्मीद करता हूँ दोस्तों रेसिपी आपको बहुत ही पसंद आएगी। इस रेसिपी को ज़रूर ही ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा रेसिपी आपको कैसी लगी। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो के साथ। Thank you so much.